AI will make smart people smarter and dumb people dumber, यानी कि ये स्टेटमेंट आज के समय में बिल्कुल सच हो रहा है, क्योंकि AI का यूज करके स्मार्ट लोग और ज्यादा स्मार्ट बन रहे हैं और डम्ब लोग और ज्यादा डम्बर बन रहे हैं। लेकिन बात करें तो AI के बारे में जितनी बात अगर हम आज करते हैं, इसका जो पूरा क्रेडिट होता है ना टेक्निकली 2022 में OpenAI के ChatGPT को जाना चाहिए। वेल, ChatGPT से पहले आपकी मल्टीपल AI हुआ करते थे। उस जमाने में Google असिस्टेंट, अलेक्सा, सीरी ये सब थे, लेकिन क्या होता था यार, बहुत ही ज्यादा मैकेनिकल थे, ढंग से जवाब नहीं देते थे और कोई भी चीज बोलो समझ के ज्यादा से ज्यादा Google सर्च के रिजल्ट यहाँ पे प्रोवाइड कर देते थे। लेकिन जब ChatGPT का इंट्रोडक्शन होता है 2022 में, यार जब पब्लिक लेवल पे जब ये चीज आती है तब पता चलता है एग्जैक्टली में एलएलएम क्या है, लार्ज लैंग्वेज मॉडल्स क्या होते हैं। यहाँ तक कि ये भी पता चलता है कि एग्जैक्टली में AI का यूज सिर्फ इतना नहीं है कि छोटे मोटे काम करा लो, इससे बहुत बढ़ के, क्योंकि OpenAI के ChatGPT से हमें यह पता चला कि मशीन को उसका दिमाग या कंप्यूटर को उसका दिमाग कैसे दिया जा सकता है और उससे आप अपने छोटे मोटे काम करा लो। और हाँ, उसके बाद पूरी दुनिया के अंदर AI की जो रेस लगी है वो आज भी हम देख रहे हैं और वो आज भी हम खत्म नहीं हो रही। लेकिन क्या AI की रेस से आप लोगों का कुछ फायदा है या फिर सिर्फ एक बबल हो रहा है आप लोगों को कोर्सेज या अलग अलग एप्स बेचने के लिए? ये सारी बातें पता लगाना जरूरी था और आज इस वीडियो में यही पता लगा रहे कि आगे चल के क्या होने वाला है, क्या चीजें हो सकती हैं और हाँ किन चीजों से हमें बच के भी रहना है। सबसे पहले तो कहानी को समझ लेते कि AI की रेस शुरू होती है 2022 से, जब ChatGPT आता है और उसका इंपैक्ट इतना बड़ा होता है कि लोग धीरे धीरे इसको यूज करने लगते हैं और जब इसको यूज करते हैं तो उसके हैबिचुअल हो जाते हैं, क्योंकि लिटरली फ्री में भी अगर आप ChatGPT यूज करोगे तो आपके बेसिक काम कर लेगा। यानी कि उस जमाने से लोग अपने असाइनमेंट, अपना होमवर्क कराने लगे, किसी को अगर ग्रामेटिकल मिस्टेक्स फिक्स करानी है तो वो करवाने लगा, किसी को अपना होमवर्क करवाना है, किसी को कुछ असाइनमेंट लिखना है, या फिर किसी को अगर न्यूज़पेपर में आर्टिकल भी लिखना है तो लोग AI से यहाँ पे लिखाने लगे। यानी कि चीजें बहुत ज्यादा बढ़ गई। लेकिन शुरुआती दिनों में सिर्फ एक टेक्स्ट लिमिट था, यानी कि आप कुछ डालोगे और उसका टेक्स्ट में ही रिजल्ट मिलेगा। फिर धीरे धीरे इमेज जनरेशन आने लगा कि इमेज बना सकते हो। आज के समय में हालत इधर ये कि आप इसके अंदर इमेज एडिट भी कर सकते हो, यहां तक कि images के साथ आप उसका वीडियो अगर बनाना चाहो तो वो चीज भी पॉसिबल है। पहले वीडियो की क्वालिटी बहुत खराब हुआ करती है, वीडियो बहुत हाई क्वालिटी में मिलता है, हाई रिजोल्यूशन में बनता है, जहां पहले आवाज भी नहीं आती थी। आज के समय में AI आपकी वीडियो के अंदर आवाज भी डाल देगा, यहां तक कि म्यूजिक या गाना बनाना है वो भी इधर पॉसिबल है। यानी कि चीजें बहुत ज्यादा एडवांस होती चली गई और इसका देखा जाए तो इंपैक्ट दुनिया की हर एक कंपनी को पड़ा और हर बड़े कंपनी ने यहाँ पे AI में इन्वेस्ट करना शुरू कर दिया, AI के बारे में और ज्यादा सीरियस हो गई। जैसे Google की बात करें, ChatGPT के लॉन्च होने के बाद Google को इतना बड़ा झटका लगा कि Google ये समझ गया कि अगर वो AI वाली रेस में नहीं जाएंगे तो पीछे होते चले जाएंगे और Google सर्च को बहुत बड़ा नुकसान पड़ेगा। इस वजह से AI मोड लेकर आए Google सर्च में। Google ने अपना बार्ड बनाया जो कि चैटबॉट था, उसके बाद उसे Gemini के अंदर लेकर गए और Google वहां पे काम करती है। ऐसे ही माइक्रोसॉफ्ट ने ChatGPT के साथ इंटीग्रेशन में कोपायलट को उतारा और आज अगर हम देखते हैं तो पूरे माइक्रोसॉफ्ट के अंदर आपको को पायलट ही देखने को मिलता है। मेटा जैसी कंपनी जब मार्क जकरबर्ग बहुत कोशिश कर रहे थे कि सोशल मीडिया के बबल से बाहर निकल के कुछ करें, तो उन्होंने भी अपनी Llama AI को यहाँ पे डेवलप किया जो मेटा ने यहाँ पे बनाई। और उसकी अच्छी बात उन्होंने ये रखी कि यहाँ पे उन्होंने उसे ओपन सोर्स उन्हें रखा, यानी कि बाकी लोग भी उस AI का यूज करके अपने प्रोडक्ट वगैरह बिल्ड कर दे। ऐसी Anthropic आई थी जो अपनी क्लाउड AI को लेकर आई। इलॉन मस्क भी OpenAI में इनिशियल इन्वेस्टर थे और उन्होंने भी जब एक्स यानी ट्विटर को एक्वायर किया था तब एक्स नाम रखा और उसके बाद एक और नई कंपनी शुरू कर दी एक्स ए आई, जहां पे वो अपनी Grok में यहाँ पे बनाते हैं। चाइना में DeepSeek इस साल बहुत पॉपुलर हुआ था क्योंकि जो काम OpenAI ने करोड़ों डॉलर लेके किया वो बहुत ही कम समय में बहुत ही कम पैसों में DeepSeek ने कर दिया। और ऐसे ही Qwen नाम से एक अलीबाबा की भी AI चाइना के अंदर देखने को मिलती, यानी कि हर किसी ने अपनी AI और अपने मॉडल यहाँ पे रिलीज कर दिया। और इवन इंडिया की बात करें तो इंडिया में आपको सर्वम AI जो कि इंडिया का इंडिजिनस मॉडल है वो देखने को मिलता है। हालांकि वो अभी डेवलपमेंट स्टेज के अंदर ही है और उसको भी मैंने चेकआउट किया था तो वो भी समझ में आया कि वो भी काफी इंटरेस्टिंग कंसेप्ट हो सकता है फ्यूचर का। यानी कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की एक ऐसी रेस लगी पड़ी है जिसमें दुनिया की हर एक कंपनी आगे बढ़ना चाहती है और आगे अंदर कुछ ना कुछ करना चाहती है। और कई लोग इसे कंपेयर करते हैं डॉट कॉम बबल से, यानी कि आज से तकरीबन 25 साल पहले मार्केट के अंदर हर एक कंपनी अपना डॉट कॉम लगा के बेच रही थी, यानी कि कोई भी आप वर्ड ले लो उसके आगे डॉट कॉम लगा रहता था और उसका डोमेन नेम रहता था और हर एक की वेबसाइट रहती थी। और उस जमाने में क्या होता था कि कोई भी कंपनी अपनी वेबसाइट वगैरह बना रही उसे फंडिंग वगैरह मिल जाती थी और मार्केट में बहुत hype थी। लेकिन फिर जब डॉट कॉम bubble bust होता है तो उसके बाद समझ में आ जाता है कि हाँ, जिन चीजों में एग्जैक्टली में दम है वही चीज आगे चल के रुकी और बाकी जितनी भी वेबसाइट जिन्होंने सिर्फ फंडिंग उठा ली थी, जिनके पास कुछ भी सब्सटेंस नहीं था, सिर्फ hype थी, वो सब यहाँ पे खत्म हो गए। यानी कि उस जमाने में नेटफ्लिक्स हुआ करता था, Google भी हुआ करता था, अमेजन हुआ करता था, वो कंपनी तब भी थी, डॉट कॉम bubble bust हुआ, उसके बाद आज भी कंपनीज एग्जिस्ट करती है और पहले से ज्यादा बड़ी और पावरफुल हो गई। लेकिन AI के साथ क्या केस है? देखो AI के अंदर बात करें तो हाँ, आज के समय में AI के दो रूप में देखता हूँ। सबसे पहला तो एक रैंडम से एक ऐप आती जो कि बोलती AI है और वो बोलती कि आप हमें पैसा दो, सब्सक्रिप्शन दो, हम आपको बाकी सारी AI का एक साथ सब पैकेज दे देंगे, आपके सारे काम हम एक साथ करवा देंगे, जो कि एक इंटरेस्टिंग कंसेप्ट लगता है जिसे देख के कई सारे लोग उसमें जाते हैं। लेकिन इंटरनली बात है कि वो एक AI जो ऐप है ना, वो सिर्फ एक रैपर है, बाकी सारी एप्लीकेशंस जो है उनके ही एपीआई कॉल करता है। यानी कि सिर्फ आप जो सिंगल जो ऐप रहती है वो यूज करोगे, लेकिन आपकी जो क्वेरी रहती है ना वो बाकी सर्वर्स पर भी जाएगी और वहां से डेटा लेके आपको रिजल्ट यहाँ पे दिखाएगी। बेसिकली वो एक मीडिएटर की तरीके से बिहेव कर रहा है, एक मिडिल वेयर कह सकते हैं। अगर वो मीडिएटर को ही आप यहाँ पे पैसे दे रहे हो तो इस तरीके के जो छोटे छोटे स्टार्टअप जो नए खुल गए हैं, जो सिर्फ यहाँ पे एपीआई कॉल करते हैं या फिर सामने वाली अपनी जो क्वेरी रहती है उससे सिर्फ chatgpt को प्रोसेस करने को दे रहे हैं, Gemini को दे रहे हैं, इस तरीके की चीजें बिल्कुल खत्म सी हो जाएंगी। और हम मार्केट में ना वही चीजें AI के अंदर जुड़ी रहेंगी जो बहुत लंबे समय से यहाँ पे काम कर रही थी। लेकिन एक सवाल आता है कि आप लोगों ने यहाँ पे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का तो देख लिया, लेकिन एग्जैक्टली में ये आप लोगों की कैसे मदद कर सकती है? क्योंकि AI का जो यूज केस है, जहां सिर्फ पहले चैटबॉट के रूप में तक कि आप उससे सिर्फ बात कर सकते थे, आज के समय में टोटली यहाँ पर बदल गया। सबसे पहले तो AI को आपको समझना पड़ेगा कि हर जगह उठ के आ रहा है और जितना ज्यादा आप टेक्नोलॉजी को यूज करोगे उतना ज्यादा आप AI को इनडायरेक्टली यूज करना शुरू कर दोगे। सबसे पहले तो आज के समय में फोटो वीडियो तक तो बहुत अच्छे तरीके से, लेकिन आने वाले समय में प्रॉपर वीडियो एडिटिंग भी आपको करके दे देगा। जितने भी यूट्यूबर्स हो गए, इंस्टाग्राम पे कोई रील बनाता है, अगर उसे एडिट करने में प्रॉब्लम आती है, वो सोचता है कि कैसे करे, ये सारे काम आगे चल के AI खुद कर देगी। यहाँ तक कि AI कैप्शन वगैरह जनरेट कर देगी, यहाँ तक कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस अगर आपकी फोटो को एनहेंस करना है, कुछ अलग लुक देना है, तो वो सब तो यहाँ पे ऑलरेडी कर ही रही है। इसके बाद बात करें तो आपका होमवर्क वगैरह होगा, ये सब चीजें तो कर ही रही है, लेकिन इसके बाद एंटरटेनमेंट वाली साइड में आपको AI रिलेटेड कंटेंट बहुत ज्यादा देखने को मिलेगा। ऑलरेडी Google पे बहुत सारी वेबसाइट्स है जो AI बेस्ड आर्टिकल्स यहाँ पे लिख रही हैं और इंटरनेट पर भी AI रिलेटेड वीडियोस धीरे धीरे पॉपुलर हो रहे हैं। लेकिन OpenAI ने अपनी सोरा टू रिलीज करी, जो कि डेडिकेटेड ऐप है जिसके अंदर आप सब AI जनरेटेड कंटेंट ही देख सकते हो। अब कुछ लोग इसे ब्रेन रॉट कंटेंट भी कहते हैं और कुछ लोग इसे AI स्लॉप भी कहते हैं, यानी कि एक ऐसा कंटेंट जो AI ने बनाया गया है जो आपकी लाइफ में कोई भी मीनिंग ऐड नहीं कर रहा, कोई भी चीज सोचने पे मजबूर नहीं कर रहा, और आप माइंडलेसली दिमाग को बिना यूज करे आप उसको सिर्फ स्क्रॉल करते जाओ। ये चीज रोकने के लिए AI बनाई गई थी। और फनी चीज ये कि OpenAI अब इसी चीज के अंदर कूद रहा है, क्योंकि उन्हें पता है कि वीडियो कंटेंट में बहुत ज्यादा पैसा है और इंस्टाग्राम के ऐड दिखा दिखा के मेटा यहाँ बहुत पैसा बनाता है, तो हम क्यों पीछे रहे, हम भी अपनी ऐप क्रिएट कर देंगे। तो यहाँ पे OpenAI ने भी अपनी सोरा टू यहाँ पे क्रिएट कर दी। इसके अलावा बात करें तो ये तो सिर्फ बेसिक लेवल की चीजें, आने वाले समय में तो AI एजेंट्स आने वाले हैं और एजेंटिक AI आएगी, तब तो आपको और इसकी जरूरत नहीं पड़ेगी। यानी कि फ्यूचर में बताऊं क्या होगा कि सिर्फ आपको अगर किसी भी चीज के बारे में इंफॉर्मेशन चाहिए, आपको बस सिंपल पूछना है उससे कि आपको उसके बारे में इंफॉर्मेशन चाहिए, तो already correct information fact check करके आपको बता देगा। जैसे कि यहाँ पे आपको परप्लेक्सिटी बताता है। आज के समय में तो एयरटेल के यूजर्स को फ्री में मिल रहा है, तो अगर आप उसको अगर यूज करना चाहते हो तो कर सकते हो, वो तो काफी सही लगा मेरे को। और हाँ, अगर किसी को अगर सिर्फ टाइप करके बेसिक इंफॉर्मेशन चाहिए तो वो ले सकता है। लेकिन ये चीजें ना सर इससे आगे भी बढ़ने वाली है, क्योंकि आने वाला जमाने में जब AI एजेंट और एजेंटिक AI की, तो हम on-device AI के बारे में बात करेंगे। यानी कि जब OpenAI अपनी डेवलपर कॉन्फ्रेंस करती है तो वो ये बताती कि हम ChatGPT का यूज करके अगर आपको फिल्म की टिकट बुक करनी है, आपको ट्रेन टिकट बुक करनी है, तो वो आप आसानी से कर सकते हो, आपको बस उससे सिर्फ बात करनी है। और ये चीजें सिर्फ बेसिक लेवल की है। आने वाले जमाने में आपको आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का इंपैक्ट इतना ज्यादा बड़ा होगा कि मार्केट के अंदर हो सकता है आपको AI पावर्ड OS भी देखने को मिले। हो सकता है कि एप्पल वाले अगर AI की रेस में अगर पीछे हो गए तो अपने iOS के अंदर भी वो ChatGPT को यूज करके नया AI OS लेकर आ जाए, यानी कि ऐसा ऑपरेटिंग सिस्टम जिसके अंदर आपकी AI वाली ऐप्स चलेंगी, वो ऑन डिवाइस चलेगा और सारी की सारी चीजें डिवाइस के अंदर प्रोसेस करेगा, आपको रिजल्ट देगा।
यानी कि आपको अलग अलग एप्लीकेशन, अलग अलग यूजर इंटरफेस कुछ भी करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। आपको बस अपने मोबाइल फोन को बोलना है कि हमारे लिए टिकट बुक कर दो या लेटेस्ट फिल्म कौन सी आ रही है उसकी ये सीट बुक कर दो, खाना ऑर्डर कर दो। ये सारी चीजें मोबाइल फोन खुद ब खुद अपने आप कर लेगा। एक ऐसे डायरेक्शन वाले फ्यूचर में हम बढ़ रहे हैं और हाँ, उसके लिए ऑलरेडी टेक्नोलॉजी तैयार होना शुरू हो गई है। चाहे मोबाइल फोन कंपनीज के प्रोसेसर के बारे में बात करें, ऑलरेडी इस लेवल पे आ रहे हैं। यूएफएस फाइव स्टोरेज भी इसीलिए डेवलप की जा रही है क्योंकि इस तरीके के पार्ट्स आप मोबाइल फोन के अंदर काम करेंगे। लेकिन कहानी में सिर्फ इतनी ही कहानी नहीं है। यहाँ पे AI के बबल के बारे में बात करें तो हाँ, कई सारी कंपनीज जो अपने छोटे मोटे प्रोडक्ट लाके सिर्फ लोगों को पैसा लूटने में लगी थी वो सब बंद होंगी। यहाँ तक कि मैं आपको ये भी बताता हूँ कि फ्यूचर में जो AI प्रॉम्प्ट कहते हैं, जिसे हम prompt engineering कहते हैं, कई लोग इसके कोर्सेज भी बेचते हैं, ये चीजें भी बिल्कुल खत्म हो जाएंगी क्योंकि लिटरली आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस अब इस लेवल पर होगी कि आपको सिर्फ नॉर्मल ही यहाँ पर बात करनी रहेगी। आप जैसे एक इंसान से बात करते हो वैसे ही बात करो, वो वैसे ही आपका कंटेक्स्ट समझ के वैसे ही डिसीजन लेगा। आपको कोई डेडिकेटेड प्रॉम्प्ट या कुछ लिखने की जरूरत नहीं कि ये लिखूंगा तो ही काम करेगा। इन सबकी जो रिक्वायरमेंट होती है वो टोटल खत्म होती चली जाएंगी। और सिर्फ इतना ही नहीं है, आने वाले चार पांच सालों में आप कुछ और एडवांस चीजें देखोगे। सबसे पहले तो मोबाइल फोन का ट्रांसफॉर्मेशन देखोगे। ये हार्डवेयर फॉर्म फैक्टर में ट्रांसफॉर्मेशन नहीं होगा, ये होगा इंटरनल चिप और सॉफ्टवेयर के लेवल पे। यानी कि अब हम OS लेवल पे एक नया ट्रांसफॉर्मेशन देखेंगे जिसमें यूआई यूएक्स से ज्यादा आप किस तरीके से बात करते हो, इंटरेक्ट करते हो मोबाइल फोन में, वो चीजें यहाँ पे बेटर होंगी। ये एक मेजर एडवांटेज होगा। दूसरी चीज, हम AI हार्डवेयर की एक रेस फिर से देखेंगे, यानी कि आप लोगों ने ह्यूमन AI पिन के बारे में सुना होगा जो कंपनी बंद हो गई, रैबिट आर वन आया था वो भी यहाँ पे चला नहीं, लेकिन इस तरीके के डिवाइसेस वो अर्ली फेज में थे, वो नहीं चले क्योंकि जमाना बदलने वाला था। सिंपल सी बात है कि ये डिवाइसेस तब रेडी हो रहे थे क्योंकि बैक एंड में सॉफ्टवेयर AI तैयार नहीं थी। अब बैक एंड में OpenAI जैसी कंपनी ने अपना हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर सब तैयार कर रही है और ये लेकर आना चाहती है कि वो सारी पावर आपके डिवाइस में कैसे लिए कराई जा सके। इस वजह से मोबाइल फोन के अलावा हम और भी ढेर सारे हार्डवेयर देखेंगे। ये AI पिन जैसे हो सकते हैं, AI पेंडेंट हो सकता है, AI पावर्ड नेकलेस हो सकता है। हम लोग टी डब्ल्यू एस कैटेगरी में भी AI बहुत ज्यादा इंटीग्रेशन देख सकते हैं कि मोबाइल फोन का यूज ना पड़े। और इवन ग्लास कैटेगरी तो मेटा ऑलरेडी लेकर आ चुका है जो कि आपकी AI का यूज करती है, तो वो भी एक इंटरेस्टिंग चीज है। और ऐसे AI के मल्टीपल गैजेट्स हम आने वाले समय में और ज्यादा देखेंगे। खैर, इन सब के बारे में मैं किसी और वीडियो में डिटेल में बात करूंगा क्योंकि आने वाला फ्यूचर मैं बता रहा हूँ कैसा होगा, बिल्कुल ही ऐपलेस होने वाला है और हो सकता है ऐप्स जिनकी हम बात करते हैं वो बिल्कुल आने वाले समय में देखने को मिले ही नहीं। यहाँ तक कि आपको ये भी बता सकता हूँ कि आने वाले समय में जिस ऑपरेटिंग सिस्टम को जैसे हम यूज करते हैं उसके यूज करने का जो इंटरफेस का तरीका होता है बदल जाएगा, यानी कि एनिमेशन हो गया, ब्लोटवेयर हो गया, ये सारी चीजें थिंग ऑफ पास्ट होने वाली है। चीजों के अंदर एक बहुत बड़ा ट्रांसफॉर्मेशन आने वाला है कुछ सालों के अंदर। इवन देखा जाए तो यहाँ पे अलग अलग टाइप की गैजेट्स और भी ज्यादा पॉपुलर होंगे और मोबाइल फोन के सॉफ्टवेयर में और चीजें देखने को मिलेंगी। Google तो यहाँ पे Gemini का यूज करके एंड्रॉइड के अंदर लगा पड़ा है, लेकिन चीजों में और भी एक बड़ा रिवोल्यूशन अभी भी एक आना बाकी है। इसके साथ ही आज के समय में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को आप में से कई सारे लोग यहाँ पे नेग्लेक्ट करते हैं, लेकिन फिर भी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को अगर आप जितना ज्यादा यूज करेंगे वो आपके लिए उतना ही अच्छा टूल बनेगा जिसका यूज करके आप अपने सारे टास्क यहाँ पे कर सकते हैं। और देखा जाए तो यही एक चीज है कि जो भी स्मार्ट पीपल होंगे ना, उन्हें और भी ज्यादा स्मार्ट बनाएगा, यानी कि उनकी जो प्रोडक्टिविटी रहती है वो टेन एक्स कर देगा। यानी किसी भी आदमी को अगर एक काम करने में दस घंटे लगते हैं तो वो काम एक घंटे से कम समय में भी यहाँ पे कर लेगा with the help of AI. चाहे यहाँ पे कोई भी डॉक्यूमेंट को एनालाइज करना हो, कोई रिपोर्ट बनानी हो, कोई डॉक्यूमेंटेशन क्रिएट करना हो, ये सारी चीजें। यहाँ तक कि ऑलरेडी कोडिंग के अंदर AI का इतना ज्यादा यूज किया जा रहा है कि वाइब कोडिंग नाम का एक नया ट्रेंड निकल कर आया है, जिसके अंदर जो कोडर्स होते हैं उनको अब ज्यादा यहाँ पे दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है। जो बेसिक कोड होता है वो तो यहाँ पे ऑलरेडी लिख ही देगा, लेकिन फ्यूचर में रहेगा कि बेसिक ऐप, बेसिक सॉफ्टवेयर भी लिख दे। और अगर आप गेमिंग में इंटरेस्टेड हो तो ऑलरेडी एलॉन मस्क ने कंफर्म किया कि एक्स ए आई एक पूरा का पूरा AI पावर्ड गेम निकाल देगी 2026 में, यानी कि एक ऐसा गेम जो पूरा AI ने ही लिखा है, उसकी स्टोरी, उसका ग्राफिक्स, सब कुछ AI ने किया है, ह्यूमन इनपुट बिल्कुल ही जीरो है। और हाँ, फिल्म प्रोडक्शन के अंदर भी ये चीज इतनी लेवल पे पॉपुलर होने वाली है कि आज के समय में जो आपको वीएफएक्स स्टूडियो देखने को मिलते हैं ना, ये AI पावर्ड स्टूडियो हो जाए, यानी कि उनको सिर्फ AI से रिलेटेड प्रॉम्प्ट और बेसिक चीजें ट्विक करनी है और जितना अच्छा रिजल्ट आपको AI निकाल कर दे देंगी वैसा वीएफएक्स स्टूडियो अगर ह्यूमन लेवल पे अचीव करने जाएगा तो उन्हें बहुत ज्यादा पैसा और टाइम लगेगा, लेकिन AI लेवल पे चीजें हो पाएंगी। और मेरा प्रेडिक्शन कहता है कि आने वाले दो सालों में पूरी AI जनरेटेड फिल्म भी यहाँ पे शायद देखने को मिले। ये भी कहानी हो सकती है जहां से इस पर काम चल रहा है। और हाँ, ये तो सिर्फ बेसिक लेवल है, फ्यूचर तो agi के ऊपर जा रहा है, यानी कि ऐसी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस क्रिएट करना जो एक ह्यूमन जैसे देख सके, समझ सके। देखने सुनने में चीज खतरनाक लगती है, लेकिन मेटा के जो मार्क जकरबर्ग है वो आज के समय में AI रिसर्चर्स को इसलिए हायर कर रहे हैं दुनिया भर के, ताकि एक agi को इन हाउस यहाँ पे क्रिएट किया जा सके। तो देखने वाली बात है कि यहाँ पे क्या रह रहा है। और सच बात बताऊं, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के अंदर तो अभी हमने सिर्फ बेसिक और सरफेस को ही स्क्रैच किया है, इसका जो एक्चुअल पोटेंशियल होता है ना, आने वाले कुछ साल में हमें बहुत ही जल्दी देखने को मिलेगा। और डेफिनेटली मोबाइल फोन को जैसे हम यूज करते हैं ना, इसका जो एक्सपीरियंस होता है टोटली यहाँ पे ट्रांसफॉर्म होने वाला है। तो दोस्तों यार, ये कुछ कहानी होती है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के बारे में, ये कुछ बातें मैं आपसे करना चाहता था। और आप लोगों का भी अगर कुछ ओपिनियन है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को लेकर, या फिर आप किसी और डायरेक्शन में AI को यहाँ पे यूज करते हो, तो नीचे कमेंट में आप बता सकते हो अपनी बात को। और अगर आपको लगता है कि AI अगर टोटली यूजलेस चीज है, एक बबल है जो आगे चल के बस्ट हो जाएगा और आपको उससे चिंता करने की जरूरत नहीं, तो भी अपना जो ओपिनियन नीचे कमेंट बताओ। और हाँ, वीडियो अगर आपने कोई नई चीज सीखी, कुछ भी नया जाना हो तो चैनल को सब्सक्राइब किए बगैर कहीं मत जाना। Thank you बने रहने के लिए। मैं आपसे मिलता हूँ अपने नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Good bye.